तो दोस्तों कैसे आप लोग, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं veg pulao. और veg pulao बनाने के लिए सबसे पहले मैं Basmati rice ले रहा हूँ और हमें इसे अच्छे से धो लेना है दो बार। और Basmati rice के लिए आप सबसे पहले याद रखें कि आप एक कटोरी से नाप लें। जैसे कि मैंने इस कटोरी से दो कटोरी चावल लिया है, तो मैं इस नापने इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दो कटोरी अगर मैंने चावल लिया है तो चार कटोरी इसमें पानी लगेगा हमें इस कुकिंग करते वक्त। तो वो आगे मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं इसे अच्छे से वॉश कर लेता हूँ और इसको हमें कम से कम पंद्रह मिनट के लिए पानी में भे के छोड़ देना है ताकि ये अच्छे से सोख हो कर ले। तो चलो इसे मैं अच्छे से धो लूँगा और उसके बाद सोक कर लूँगा। तो जब तक हमारा चावल सोक हो रहा है तब तक हम आगे का कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ऐसा एक टोप लिया है, इसमें मैं ऑयल डालूंगा। ये नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल है। तो हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। मैं एक टेबल स्पून के करीब इसमें जीरा ऐड कर रहा हूँ और हमें पहले जीरा अच्छे से क्रैकल होने का वेट करना है। और एक बार हमारा जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाए उसके बाद ये अदरक और लहसुन मैंने चॉप करके रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। लहसुन करीबन पाँच से छः कलियाँ हैं और अदरक एक इंच के करीब। और साथ ही साथ मैं इसमें हरी मिर्च भी चॉप करके रखी है, ये पाँच से छः पीस हरी मिर्च है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। और इन सबको एक बार थोड़ा सा भून लेना है, ज़्यादा नहीं, हल्का सा बस भून के लेना है। और फिर मेरे पास ये तीन मीडियम साइज़ का ऑनियन है वो मैंने इसे स्लाइस करके रखा था, वो इसमें ऐड कर देंगे। और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। इसे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ट्रांसलूसेंट तक इसे भूनना है कि हल्का सा ये ट्रांसलूसेंट हो जाए, हल्का सा, या कह सकते हैं कि पसीना छोड़ दे। बस उस स्टेज तक हमें इसमें थोड़ा सा हमें कांदे को भूनना है बस। तो आप देख सकते हैं कांदा हमारा ये ट्रांसलूसेंट जैसा हो चुका है। अब इस स्टेज पे ही हमारा कांदा हमें चाहिए था। तो अब वक्त है इसमें बटाटा ऐड करने का, जो मैंने पहले से ही छोटे छोटे ब्लॉक्स में काट के रखे थे, वो आपको दिखा देता हूँ। ये बटाटा है, मैंने इसे काट के रखा है। ये मेरे पास दो मीडियम साइज़ के आलू है और ये मैं इसमें ऐड कर देता हूँ क्योंकि आलू थोड़ा टाइम लगता है पकने के लिए, इसलिए मैं सबसे पहले इसे ऐड कर रहा हूँ इसमें। आलू को थोड़ा सा कुक कर लेने के बाद ये बस गाजर, इसे मैंने छोटा छोटा काट के रखा है ऐसे ब्लॉक्स में। अब इसे भी ऐड कर देंगे क्योंकि गाजर को भी थोड़ा सा वक्त लगता है पकने के लिए, तो हम हल्का सा गाजर को भी थोड़ा सा पका लेंगे आलू के साथ।
हल्का सा गाजर कुक होने के बाद मैं इसमें बीन्स ऐड कर रहा हूँ थोड़ा सा, और बीन्स के साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा फूल गोभी भी काट के रखा है इस तरीके से, ये भी इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ। और साथ ही साथ मैं इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर रहा हूँ। ये एक बड़ा शिमला मिर्च है और ये आपके ऊपर है, आप चाहे तो इसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे वटाना हो गया या और भी आपको जो चाहिए आप वेजिटेबल यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं होता है कि आपको यही चीज़ यूज़ करना है या pulao में यही चीज़ चाहता जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको जो पसंद हो आप वो डाल सकते हैं, जितना पसंद हो उतना डाल सकते हैं। जैसे कि किसी किसी को कोई चीज़ ज़्यादा पसंद होती है तो कोई चीज़ कम पसंद होती है, तो आप उस हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से इसमें डालेगा। अभी क्या है, शिमला मिर्च है वो थोड़ा सा पानी छोड़ेगा, तो हमें वो थोड़ा सा कुक करके लेना है, थोड़ा सा इन्हें सारी सब्जियों को पका लेना है, क्योंकि हमने जो है अपना चावल भे के रखा था उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने के लिए, इसलिए हमें पहले से सब्जी को थोड़ा पका लेना है। ठीक है, अब जैसे कि हमारा सब्जी ऑलमोस्ट पक गया है एटी परसेंट
pulao मसाला ये इसमें डाल रहा हूँ।
क्योंकि मसाले को भी हमें थोड़ा सा तेल का तड़का देना रहता है, तो उस पर भी थोड़ा सा स्वाद जाग जाता है, उसका थोड़ा खुशबू खुल जाता है। तो इस टाइम पे हमें थोड़ा मसाला भी हल्का सा कुक करना है। तो अब ये थोड़ा सा हाफ टी स्पून के करीब मैं इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया और थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा मैं इसमें हींग ऐड कर रहा हूँ, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। वो भी इसमें ऐड करने के बाद मसालों को भी हमें थोड़ा सा पका लेना है अच्छे से चलाते हुए। आप इस टाइम पे इसे छोड़िएगा मत, आपको हार्डली एक मिनट से ज़्यादा कुक नहीं करना है, क्योंकि ये सब्जी पक चुकी है। हमें खाली मसाले को हल्का सा भूनना है, क्योंकि ये मसाला है, पाउडर है, तो इसे जलने का डर रहता है, इसलिए फटाफट हम इसे एक मिनट चलाते हुए भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अच्छा, तो आप चाहे तो आपके लिए एक और मैं आपको तरीका दिखाता हूँ कि आपको कैसे पता करना है कि कितना पानी डालना है। तो उसके लिए आप पहले ही चावल ऐड कर दीजिए। देखिए आपको दिखा देता हूँ हमारा सोक किया हुआ चावल कैसा हो चुका है। आप देख सकते हैं अच्छा से सोक कर चुका है। तो अब हम इसे पहले इसको ऐड कर लेंगे और आपको ये चावल ऐड करने के बाद इन सबको मिला लेना है ताकि आपको पता चले कि आपको किस लेवल पे पानी डालना है। तो आपको एक ये भी अच्छा तरीका मिल जाएगा, एक आइडिया मिल जाएगा। तो हम चावल को भी सब्जी में अच्छे से मिला लेंगे और सबको एक लेवल पे कर लेंगे। अब मैं इसमें पानी ऐड कर रहा हूँ। आपको बताता हूँ कि आपको कैसे पता करना है कि आपको कितना पानी डालना है। इसलिए मैंने चावल पहले डाल दिया है ताकि आपका ये एक लेवल पे हो जाए चावल और आपकी सब्जियाँ सारी। तो ये एक लेवल पे हो गई है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको कितना पानी इसमें एग्जैक्टली डालना है।
तो आप देख सकते हैं हमारा चावल और हमारी जो सब्जियां हैं वो एकदम से डूबी हुई नहीं है, हल्का हल्का सा ऊपर है। तो आपको इतना ही रखना है क्योंकि हमारी सब्जी भी पहले से कुक है, चावल को भी हमने काफ़ी टाइम से भे के रखा है, तो हमारे चावल ने पानी पी लिया है अच्छे से। तो इसे पकने के लिए ज़्यादा पानी नहीं लगेगा और बासमती चावल को ऐसे भी ज़्यादा पानी नहीं लगता है, वो ज़्यादा पानी नहीं सोखता है। तो आप देख सकते हैं कि ये ऑलमोस्ट सब्जी और चावल के लेवल पे है ये पानी। तो इस टाइम पे हमें इसमें नमक ऐड करना है ताकि आपको सारा क्वांटिटी अच्छे से पता चले। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड कर लीजिएगा और इन सबको भी एक बार अच्छे से मिला लीजिएगा ताकि नमक हर जगह अच्छे से घुल जाए, मिल जाए। और उसके बाद हमें इसे ढक के पकाना है। तो सबसे पहले तो आप इसको पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे रखिएगा और पाँच मिनट के बाद इसको एकदम लो फ्लेम पे करके छोड़ दीजिएगा कम से कम दस से बारह मिनट के लिए। I am sure यह पक जाएगा। अगर आप फिर भी चाहें तो थोड़ा थोड़ा खोल के एक बार चेक कर सकते हैं चावल को। तो मुझे करीबन बारह से पंद्रह मिनट हो चुका है एकदम स्लो फ्लेम पे इसे कुक करते हुए। आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से एकदम खुला खुला ये कुक हुआ है। आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं एकदम खुला खुला और बहुत अच्छा बना है। तो अब इसके साथ एक फटाफट एक सलाद बोलिए या दही का सलाद बोलिए या रायता बोलिए, वो तैयार कर लेते हैं जब तक इसे तोप के हम रख देंगे। तो ये रायता बनाने के लिए मैंने बारीक चॉप किया हुआ ककड़ी लिया है, वो इसमें ऐड कर लेता हूँ। और बारीक चॉप किया हुआ टमाटर वो भी इसमें ऐड कर लेता हूँ। और साथ ही साथ बारीक चॉप किया हुआ अनियन है वो भी इसमें ऐड कर लेते हैं। और अब इसमें दही ऐड करना है हमको। और दही के बाद हमें सॉल्ट ऐड करना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और फिर हमारा ये सॉल्ट ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से मिला लेना है और हमारा झटपट फटाफट हमारा ये दही वाला सलाद रेडी हो जाएगा। और pulao हो या बिरयानी हो, उसके साथ ये सलाद बहुत अच्छा लगता है, उसका स्वाद बहुत बढ़ा देता है और बहुत ही यम्मी टेस्ट करता है। तो आप ये बना सकते हैं, बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं और साथ में सर्व करते हैं हमारे pulao के साथ। और हाँ, अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा धनिया भी ऐड कर सकते हैं फ्रेशनेस के लिए, बहुत अच्छा लगता है। ये ऑप्शनल, आप चाहे तो करें, अगर आपको नहीं अच्छा लगता हो तो ना करें। तो हमारा pulao बन के रेडी हो चुका है। उम्मीद करता हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आपने ये ट्राई किया कि नहीं किया। तो कमेंट ज़रूर करिएगा, भूलिएगा मत। और अगली आपको कौन सी रेसिपी चाहिए आप ये भी मुझे कमेंट पे बता सकते हैं, मैं जल्द से जल्द ट्राई करूँगा लाने की। तब तक के लिए सी यू.